एक नेता है जो स्कूल की मास्टरी करता था, दूसरे देश से कुछ हरकारे आए थे क्रांति का संदेश लेकर। शुरू में तो उसने उनका संदेश सुना और मानने का अभिनय भी किया, लेकिन अपनी बारी आते ही उनको जड़ से खत्म कर दिया। इस कदर खत्म किया कि कई भागकर उसी देश में चले गए जहां से संदेशा लेकर आए थे। एक आदमी था जो इस पहले आदमी के लिए, इस अध्यापक के लिए, इस गुरु के लिए क्रूरता के सब कृत्य किया करता था। काले घोड़े पर, काले चोंगे पर सवार, काला चाबुक लेकर काले आतंक का राज कायम करता। एक ट्रिक थी जिसके जरिए आलोचकों को न्योता दिया गया, अभय के वरदान के साथ कि आओ और कमियां बताओ, लेकिन इसके पीछे की साजिश कुछ और थी। लेकिन हर क्रूरता, हर तानाशाह की तरह इसका भी दौर बीता। कोई और आया और उसने बड़ी बारीकी से अपने फर्क को स्थापित कर दिया। ये दौर भी बीत गया। अब हम वर्तमान में आ गए हैं। अब एक नए सिरे से अपने आप को सुप्रीम लीडर स्थापित कर चुका शख्स एक मंच पर खड़ा होगा, सामने सैकड़ों पार्टी के शीर्ष अधिकारी होंगे, उसकी हां में हां मिलाएंगे, उसकी जयगाथा गाएंगे। और इन सब के बारे में आपको फिक्र करने की जरूरत है, क्योंकि हमारे ऐन पड़ोस में ये सब हो रहा है, चीन में ये सब हो रहा है। नमस्ते, मेरा नाम Saurabh Dwivedi है। आप Lallantop का दुनियावी मामलों का, जिसको हम अंग्रेजी में इंटरनेशनल खबरों का बुलेटिन कहते हैं, ऐसा कार्यक्रम दुनियादारी देख रहे हैं। दुनियादारी में आज विस्तार से बात होगी चीन में हो रहे बड़े राजनैतिक घटनाक्रम की। साल 1917 रूस में बोल्शेविक क्रांति सफल हुई। जार निकोलस द्वितीय को कुर्सी से उतार दिया गया, बाद में परिवार सहित उसका कत्ल कर दिया गया और रूस की गद्दी पर नए शासक का अवतरण हुआ, Vladimir Lenin, Soviet Communist Party का संस्थापक। रूस में दुनिया की पहली कम्युनिस्ट सरकार बन गई। अब उनका इरादा अपनी विचारधारा को पूरी दुनिया में फैलाने का था। इसी वास्ते 1921 में मॉस्को ने अपने कुछ एजेंट चीन की तरफ रवाना किए। वे चीन में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना के लिए संभावनाएं तलाशने आए थे। ये लोग शंघाई में इकट्ठा हुए। इस बैठक में बहुत सारे बुद्धिजीवियों को बुलाया गया। इन्हीं बुद्धिजीवियों में से एक व्यक्ति था Mao Zedong. उस समय माओ एक junior school में प्रिंसिपल के तौर पे काम कर रहा था। जुलाई 1921 की इस बैठक में चाइनीज Communist Party यानी CCP की नींव रखी गई। माओ को हुनान प्रांत की जिम्मेदारी मिली। अब जाहिर सी बात है कि जहां पार्टी की स्थापना हुई, CCP की स्थापना हुई, वो शंघाई जन्मभूमि सबसे पवित्र भूमि होती। लेकिन जिस जगह इस कम्युनिस्ट पार्टी का चीन की भविष्य तय हुआ वो युन्नान था। ये वो दौर था जब कम्युनिस्ट पार्टी और उस वक्त चीन में सत्तारूढ़ कुओमितांग में दोस्ती थी। तब कुओमितांग की कमान चियांग काई शेक के हाथ में थी। तो अब शंघाई में चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हो गई, लेकिन इसका विस्तार वहां हो रहा था जहां माओ था, यानी कि युन्नान। ये वो दौर था जब चीन में कुओमितांग का शासन था, एक रूलिंग पार्टी का। शुरुआत में इस पार्टी को कम्युनिस्ट पार्टी से दिक्कत नहीं थी, दोस्ती जैसा कुछ था। लेकिन जब कुओमितांग का नेतृत्व चियांग काई शेक के पास आया तो उसने अभियान शुरू किया, कम्युनिस्टों को जड़ से खत्म करने का अभियान। और यहीं से शुरू हुई चीन में छापामार लड़ाई। अक्टूबर 1934 में कुओमितांग ने निर्णायक लड़ाई शुरू की। माओ को अपने साथियों के साथ भागना पड़ा। ये भागने का दौर, ये सफर एक साल तक चला और ये कारवां आखिर में युन्नान में जाकर रुका। तब एक लाख में से केवल 8000 लोग जिंदा बचे थे। इसी को कहते हैं लॉन्ग मार्च। और इसी के दौरान माओ को चीन की कम्युनिस्ट पार्टी का मिलिट्री कमांडर बनाया गया। वो पार्टी के सबसे ताकतवर लोगों में था, लेकिन उसे पार्टी के अंदर एक धड़ा नापसंद भी करता था। इस धड़े का एक नाम था 28 बोल्शेविक्स। इस धड़े में शामिल लोग दरअसल मॉस्को से ट्रेनिंग लेकर आए थे, रूस की मजदूरों की क्रांति में यकीन रखते थे, जबकि माओ, उसका मानना था कि अगर क्रांति चीन में हो रही है तो चीन के हिसाब से होगी। उसका भरोसा मजदूरों की नहीं, किसानों की क्रांति में था। और इसी को लेकर माओ और बोल्शेविक्स 28 के बीच असहमति थी। माओ ने इस असहमति को पाटने की एक तरकीब खोजी। युन्नान CCP का गढ़ था और चीन का सिविल वॉर तब तक धीमा पड़ चुका था लॉन्ग मार्च के खात्मे तक, तो उसे कुछ वक्त मिल गया और इस वक्त का इस्तेमाल उसने अपने विचारों को कलमबद्ध करने में किया, क्योंकि उसे पता था कम्युनिस्ट पार्टी में सबसे ताकतवर चीज कोई हथियार नहीं, कोई सेना नायक नहीं, कोई नारा नहीं, प्रोपेगेंडा वाला साहित्य है जो हजारों लाखों लोगों को अपने पाले में खड़ा कर सकता है। इस साहित्य के रचने के क्रम में, विचारधारा को गढ़ने के क्रम में 1941 में माओ ने अपनी पहली चाल चली। लॉन्ग मार्च के बाद कम्युनिस्ट पार्टी की ख्याति फैल चुकी थी। लोग दबे जबान इसकी चर्चा कर रहे थे। अलग-अलग हिस्सों से लोग इस पार्टी में शामिल होने के लिए युन्नान पहुंच रहे थे। इन नए कार्यकर्ताओं के लिए ट्रेनिंग जरूरी थी और उसके लिए स्टडी सेशन और ग्रुप डिस्कशन टाइप की चीजें आयोजित करवाई जाती थी। इन सेशंस के दौरान रंगरूटों को माओ के विचारों के बारे में पढ़ाया जाने लगा। जब माइंड वॉश का ये काम पूरा हो गया तब दूसरी चाल चली गई। माओ ने अपना नया रूप दिखाया। उसने कहा, लेट्स ब्रिंग डेमोक्रेसी, आइए लोकतंत्र को लेकर आते हैं। उसने मिश्री से घुले लफ्जों में कहा, पार्टी की आलोचना करिए, इससे पार्टी मजबूत होगी, कमियां बताइए, अगर कोई मेरी आलोचना करता है तो मैं उसे अपना सौभाग्य मानता हूं। पार्टी का काडर एक धड़ा उसकी बातों में आ गया। कुछ सीनियर लीडर्स ने, उनके समर्थकों ने माओ की और पार्टी के मौजूदा स्वरूप की खुलकर आलोचना शुरू कर दी। पर कुछ समझदार थे, इशारा जान चुके थे। उन्होंने पार्टी को, माओ को पवित्रतम मानकर उसकी जैसे धूल माथे पर लगा ली हो, और जो ये नहीं समझ पाए, आलोचना करते रहे, उन्होंने सब खोल कर रख दिया। फिर दौर बीता, वक्त बीता, आलोचनाएं खत्म हुई, आलोचकों की सूची निकाली गई और उन्हें एक एक करके ठिकाने लगा दिया गया।
इस पूरे काम में तीन से चार बरस लगे। 1942 से 1945 तक सफ़ाई का काम चला और इस दौरान कम से कम माओ के निर्देश पर दस हज़ार से ज़्यादा लोगों की हत्या हुई। कुछ को निर्वासन में भेज दिया गया। इसमें 28 बोल्शेविक्स के मुखिया वांग मिंग भी थे। पार्टी नेतृत्व में उच्च पद पर होने की वजह से उनकी जान तो बख्श दी गई, पर देश छोड़कर जाना पड़ा और फिर मॉस्को में निर्वासन में उनकी मृत्यु हो गई। इन अभियानों के पीछे माओ था और माओ की ताकत, बाजुओं की ताकत कौन था? उसका सिक्योरिटी चीफ जिसका नाम था कांग शेख। कांग शेख चाल और चरित्र से बेरहम था। कहते हैं कि वो काले रंग की ड्रेस पहने काले घोड़े पर सवार चलता था, हाथ में काले रंग की चाबुक और एक काला कुत्ता उसके साथ। शेंग किसी के भी बारे में झूठी खबरें प्लांट करने के लिए कुख्यात था। वो टॉर्चर का डर दिखाकर झूठी गवाही भी ले आता था। शेंग ने आरोप लगाया कि पार्टी के भीतर विदेशी जासूस भरे हैं, उन्हें नहीं हटाया तो पार्टी खत्म हो जाएगी। और इस इल्ज़ाम की आड़ में उसने हज़ारों को टॉर्चर किया, कईयों को जान से मार दिया। पार्टी के साठ वरिष्ठ अधिकारियों को इतना बेबस कर दिया कि उन्होंने खुदकुशी कर ली। इस काल को इतिहास में यूनान शुद्धिकरण आंदोलन के नाम से जाना जाता है। इतिहासकार माइकल लिंच इसके बारे में लिखते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि माओ अपनी सत्ता स्थापित करने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार था। पार्टी सदस्य या तो उससे अभिभूत थे या आतंकित थे। Mao Zedong लाल बादशाह बन चुका था, जिसके शब्द और इच्छा अगले तीस सालों तक चीन का मुस्तकबिल तय करने वाले थे। शुद्धिकरण आंदोलन खत्म हुआ तो माओ संकल्प पत्र लेकर आया। इसने पहले पार्टी और बाद में चीन पर माओ के एकाधिकार की बुनियाद रखी। इसकी गंभीरता का अंदाजा इस बात से आप लगा सकते हैं कि 100 वर्षों के इतिहास में चाइनीज Communist Party अब तक सिर्फ दो संकल्प पत्र लेकर आई है, पहली बार 1945 में और दूसरी बार 1981 में। आप जानेंगे इन दोनों संकल्प पत्रों में क्या था, इसका महत्व क्या है और आज हम ये सब क्यों सुना रहे हैं, एक एक करके बताता हूं। सबसे पहले माओ के संकल्प पत्र का जिक्र। इसका नाम रखा गया था Resolution on Certain Questions in the History of Our Party. इसमें पार्टी के बीते दो दशकों के संघर्ष पर बात की गई। शंघाई नरसंहार से लेकर लॉन्ग मार्च तक की गाथा सुनाई गई, उस लहजे में जिसमें पार्टी काडर की वफादारी हासिल की जा सके। साथ ही साथ पुराने नेताओं की नीतियों की आलोचना की गई। पार्टी के सदस्यों को आत्म आलोचना के लिए प्रेरित किया गया था। इससे माओ को दो फायदे हुए। पहला, अपने विरोधियों की पहचान करने में आसानी, आसानी से रास्ते हटाने में भी आसानी, और दूसरा, इन आलोचकों का हश्र देखकर बचे कुछ लोग माओ की वफादारी की कस्में खाने लगे। अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास में Communist Party ने चीन पर कब्जा किया। माओ पार्टी का चेयरमैन बना और मरते दम तक चीन पर शासन किया। कब मरा? सितंबर 1976 में उसकी मौत हो गई और तब तक उसके खाते में बहुत सारी नाकामियां जमा हो चुकी थी। Hundred flowers movement, the great leap forward, four pest campaign और सबसे बड़ा ब्लंडर Cultural revolution. इन गलतियों के चलते लाखों की संख्या में लोग मारे गए, अकाल और भुखमरी का लंबा दौर चला, आर्थिक हालात खराब हो गए और पार्टी में नेतृत्व को लेकर भी वैक्यूम बन गया।
ऐसे हालात के बीच Deng Xiaoping चीन के सुप्रीम लीडर बने माओ के बाद। 1981 में वो दूसरा संकल्प पत्र लेकर आए, 45 में आया, माओ लाया, दूसरा ये लेकर आए। इसमें पार्टी की स्थापना से लेकर उनके समय तक के इतिहास का जिक्र किया गया, पर सबसे ज्यादा लोगों का ध्यान गया माओ की सांस्कृतिक क्रांति की आलोचना पर। जियाओपिंग ने माओ की नीतियों की खुलकर आलोचना की, हालांकि उनके विचारों को पार्टी का आधार भी बताया। और क्या कहा, यह सच है कि कॉमरेड माओ ने सांस्कृतिक क्रांति के दौरान भारी गलतियां की, लेकिन अगर हम उनके पूरे जीवन की समीक्षा करें तो चीन की क्रांति में उनका योगदान उनकी गलतियों पर भारी पड़ता है। माओ को स्वीकारने के बावजूद जियाओपिंग ने नीतियों में भारी फेरबदल किया, मसलन व्यक्ति केंद्रित नेतृत्व की बजाय सामूहिक नेतृत्व की स्वीकार्यता, आर्थिक सुधारों पर जोर, चीन के बाजार को बाकी दुनिया के लिए खोलना। न्यूयॉर्क टाइम्स ने 7 नवंबर 2021 की एक रिपोर्ट, उसका जिक्र यहां पे मैं कर रहा हूं। इस रिपोर्ट का शीर्षक है to steer China's future Xi is rewriting its past. इस रिपोर्ट में जर्मनी की फ्रेबर्ग यूनिवर्सिटी में इतिहासकार हैं डैनियल लीज, उनका एक बयान है। क्या कहते हैं डैनियल? चीन में सुप्रीम लीडर संकल्प पत्र के जरिए पार्टी लीड के बीच इतिहास और भविष्य का एक कॉमन फ्रेमवर्क, कॉमन विजन तैयार कर रहे थे। अगर आप सत्ता के गलियारों में मौजूद लोगों को अतीत के मुद्दे पर एकमत नहीं करते तो भविष्य के लिए उनको राजी करना लगभग असंभव होता। जियाओपिंग ने एक साथ इन दोनों चीजों को साध लिया था उस संकल्प पत्र के जरिए। अतीत के साथ बहुत छेड़छाड़ नहीं की, लेकिन आगे के लिए उदार नीतियां भी ले आए। अब यहां पर प्रश्न उठता है, इस जर्मन इतिहासकार का, न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट का, माओ का, उनके सक्सेसर का जिक्र आज क्यों? दरअसल चीन की Communist party अपने इतिहास का तीसरा संकल्प पत्र लेकर आ रही है। सोमवार 8 नवंबर को Beijing में CCP का 4 दिवसीय कॉन्क्लेव शुरू हो रहा है। इस बैठक में मौजूदा राष्ट्रपति Xi Jinping ऐतिहासिक संकल्प पत्र जारी करेंगे। इस दस्तावेज में CCP के 100 वर्षों की उपलब्धियों पर चर्चा की जाएगी। पार्टी के मुखपत्र के मुताबिक Xi Jinping ने Mao और Xiaoping के बाद चीन में तीसरे युग की शुरुआत की। उन्होंने चीन को अमीर बनाने का सपना जो उनके पूर्वज देखते थे, पिछले नेता देखते थे, उसके बजाय चीन को अमीर तो वो हो गया, अब शक्तिशाली बनाने पर जोर दिया Xi Jinping ने। ये जो कॉन्फ्रेंस है जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये 8 से 11 नवंबर तक चलेगी। इसमें CCP के लगभग 370 वरिष्ठ अधिकारी शामिल होंगे। पूरी बैठक बंद कमरे में, मीडिया का एक्सेस नहीं। हमें वैसे भी वहां मीडिया नहीं है, जो है वो सब सरकारी है, भोंपू है। खैर, इस बार के संकल्प पत्र में क्या है इसको लेकर जानकारी अभी सामने नहीं आई, लेकिन अनुमान लगाए जा रहे हैं। स्टेट मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक हालिया संकल्प Xi Jinping की सत्ता और उनके विचारों को स्थापित करेगा। जानकारों का मानना है कि इस बार इतिहास की आलोचना के बजाय उपलब्धियों पर जोर होगा। और इस शिफ्टिंग की वजह, जब Mao और जियाओपिंग रेजोल्यूशन लेकर आए थे, उस समय चीन अलग अलग संकटों के दौर से गुजर रहा था। Mao के वक्त चीन सिविल वॉर और जापान के आक्रमण से जूझ रहा था। जियाओपिंग के सामने Mao की हिंसक विरासत और अस्थिर नेतृत्व का संकट था, लेकिन Xi Jinping के सामने ऐसी कोई बड़ी फौरी समस्या नहीं है। जिनपिंग 2012 में सत्ता में आए, तब उन्होंने दो लक्ष्य निर्धारित किए थे। पहला, 2021 तक चीन को साधन संपन्न बनाना। दूसरा, दो हज़ार उनचास तक चीन को महान आधुनिक समाजवादी राज्य के तौर पर स्थापित करना। जुलाई 2021 में पार्टी के सौवें स्थापना दिवस समारोह में जिनपिंग ने दावा किया कि पहला लक्ष्य पूरा हो चुका है और संभावना जताई जा रही कि संकल्प पत्र में दूसरे लक्ष्य की रूपरेखा पेश की जाएगी। 2018 में चीन ने राष्ट्रपति पद के लिए दो टर्म की बाध्यता खत्म कर दी थी, यानी Xi Jinping के लिए एकदम सुप्रीम लीडर बनने का रास्ता खोल दिया था। अब जिनपिंग चाहे तो उम्र भर के लिए इस पद पर बने रह सकते हैं, अपने पूर्वज की तरह, Mao की तरह। जिनपिंग का दूसरा कार्यकाल 2022 में खत्म हो रहा है, तो ये तय माना जा रहा है अभी कि जिनपिंग तीसरा कार्यकाल लेंगे। हालांकि ये छूट उनके प्रधानमंत्री ली केकियांग समेत कई और वरिष्ठ मंत्रियों पर लागू नहीं होगी, यानी जो भविष्य के चैलेंजर हैं उनका भी रास्ता खत्म करते जाएंगे, बंद करते जाएंगे। तो Beijing conclave में नई भर्तियों पर भी चर्चा होने की संभावना है। Beijing की बैठक में आगे जो कुछ भी होगा उस पर हमारी नजर बनी रहेगी। आप बने रहिए Lallantop के साथ। नहीं नहीं, अभी खत्म नहीं हुआ है, ये हमारा बड़ी खबर सेगमेंट था जो खत्म हुआ है। अब चलते हैं सुर्खियों की तरफ। पहली सुर्खी अमेरिका से। 20 महीनों के लंबे अंतराल के बाद अमेरिका 33 देशों के लिए अपनी सीमाएं खोल रहा है। इसमें अपना इंडिया भी है जिनके लिए सीमाएं खुल रही हैं। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए कुछ शर्तें हैं। 18 साल से ऊपर के लोगों का पूरी तरह से टीकाकरण, वैक्सीनेशन होना जरूरी। इसके साथ ही बोर्डिंग के टाइम पर अधिकतम 3 दिन पुरानी नेगेटिव कोविड रिपोर्ट भी दिखानी होगी। जिन्होंने कोरोना वैक्सीन नहीं ली उनका क्या होगा? अपवाद वाले मामलों को छोड़कर ऐसे लोगों को एंट्री नहीं दी जाएगी। अपवाद क्या है? उम्र 18 से कम हो, विदेशी राजनीतिज्ञ हो या कोरोना वैक्सीन के ट्रायल में हिस्सा ले चुके हों। ऐसी स्थिति में आपको 24 घंटे के अंदर की नेगेटिव कोविड टेस्ट रिपोर्ट दिखानी होगी। 2 साल से कम उम्र के बच्चों को इस शर्त से छूट दी गई है। मन में सवाल आ रहा होगा, वैक्सीन कौन सी? वो सभी वैक्सीन जिन्हें WHO से अप्रूवल मिल चुका है। इसमें कोविशील्ड और कोवैक्सीन दोनों शामिल हैं। आज का Duniyadari यहीं पर खत्म होता है। कल फिर मुलाकात होगी, इसी उम्मीद के साथ विदा लेते हैं। शुक्रिया, शुभ रात्रि।